शहर में बहुचर्चित प्राध्यापिका कांड मामले में दो साल बीत चुके हैं, जिस प्रकरण पर पूरे महाराष्ट्र का ध्यान है और इस मामले का फैसला 5 जनवरी को आने की उम्मीद है। शहर के जिला व अतिरिक्त सत्र न्यायालय में दो साल से चल रहे इस मामले में सरकार और आरोपी पक्ष के द्वारा कुल उनतीस गवाहों का परीक्षण किया गया है। इस मामले में उज्जवल निकम को विश्वास है कि अदालत परिस्थितिजन्य साक्ष्य के आधार पर मामले का फैसला करेगी।
शहर में बहुचर्चित प्राध्यापिका कांड मामले में दो साल बीत चुके हैं, जिस प्रकरण में पूरे महाराष्ट्र का ध्यान है और इस मामले का फैसला 5 फरवरी को आने की उम्मीद है। शहर के जिला और अतिरिक्त सत्र न्यायालय में दो साल चले इस मामले में सरकार और आरोपी पक्ष के द्वारा कुल उनतीस गवाहों का परीक्षण किया गया। इस मामले में उज्जवल निकम को विश्वास है कि अदालत परिस्थिति जन्य साक्ष्य के आधार पर मामले का फैसला करेगी। दो साल पहले 2 फरवरी 2020 को विक्की नागराले ने हिंगनघाट के नंदोरी रोड पर प्राध्यापिका अंकिता को पेट्रोल फेंककर जिंदा जलाने की कोशिश की थी। आठ दिनों तक मौत की लड़ाई के बाद 10 फरवरी को ऑरेंज city nagpur हॉस्पिटल में जीवन संघर्ष आखिरकार समाप्त हो गया। जलित कांड मामले में विक्की उर्फ विकेश नागराले पे पुलिस द्वारा भारतीय दंड विधानानुसार आरोप निश्चित किए गए थे। इस निर्णय प्रकरण के प्रसाद पूरे देश पड़े थे। गुनाहगार को जल्द से जल्द फांसी दे, इसके लिए मांग के लिए सभी मोर्चे और निर्देश ने किए गए थे। पीड़िता अंकिता और आरोपी दोनों हिंगनघाट तालुका के दारोड़ा गांव के निवासी हैं। अंकिता का पार्थिव देह जिस वक्त दारोड़ा यहां अंतिम संस्कार को लाया गया, उस वक्त संतप्त गांव वासियों ने एम्बुलेंस और पुलिस पर पथराव किया था। शासन जनता के भावनाओं आग्रह के रहते इस प्रकरण को फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाया गया। इस वक्त सरकारी पक्ष की ओर से एडवोकेट उज्जवल निकम, एडवोकेट दीपक वैद्य ने कामकाज को देखा। बचाव पक्ष की ओर से एडवोकेट भूपेंद्र सोने, शुभांगी कोसारे, अवंती सोन और सुदेव मेश्राम ने सहयोग किया। इस मामले का परिणाम 5 फरवरी को है। सभी की निगाहें लगी हैं।